ओके, next, you should love your country, आपको अपने देश से प्रेम करना चाहिए, you should obey your teachers, आपको अपने teachers की आज्या का पालन करना चाहिए, third, you should speak the truth, आपको हमेशा सच बोलना चाहिए, you respect your parents, आपको अपने parents की इज्जत करनी चाहिए, ठीके, अपने माता-पिता का आदर करना चाहिए, और उनकी बात को सुनना चाहिए, okay, next है, do not, इसको मैं short में लिखते है, don't, okay, does not को doesn't, should not को shouldn't, these are called short forms, यह हैं short forms, okay, हमें इनको नीचे चेंज करना है, यह लिखा हुए ने, इसको हमने, जो अंडर लाइने है, इसको हमने short form में लिखना है, okay, we should not write on the walls, हमें walls पर नहीं लिखना चाहिए, है ना, walls में दिवार पर नहीं लिखना चाहिए, बाकि सेम है, यहाँ पर should not लगाने है, okay, short form लिखना है, should not, good boys do not tell lies, अच्छे लड़के जूट नहीं बोलते हैं, तो don't आएगा, good boys don't tell lies, अच्छे लड़के जूट नहीं बोलते हैं, okay, यहाँ पर है, unno does not go to school, तो यहाँ पर हमने लिखना है, unno doesn't go to school, पोलते है, she does not brush her teeth, फिर यहाँ पर हैगा, she doesn't brush her teeth, वो अपने दातों को brush नहीं करती, पोलते है, you should not pluck flowers, you shouldn't pluck flowers, आपको फूल नहीं तोडने चाहिए, ओके, अब यहाँ पर हमने let's और let us करना है, ठीक है, we should dance, तो हैं पर let's dance, चलो dance करते हैं, you should not shout, तो let us not shout, हमें चिलाना नहीं है, we should drink milk, let's drink milk, चलो दूद पीते हैं, we should not cut trees, let us not cut trees, we should go home now, let's go home now, चलो घर चलते हैं, अब यहाँ पर हमें क्या करना है, five sentence में use करने, should और should not, ठीक है, should mean होता है, चाहिए, चाहिए, ओके, should mean, चाहिए, ठीक है, हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, यह पर should और should not का हमने use करने, ओके, let's see, you should go to school, आपको school जाना चाहिए, ओके, second is, we should not plug the flowers, हमें fullो को नहीं तोड़ना चाहिए, प्लक मिन तोड़ना, flowers मिन फूल होगो, थर्ड है, you should not write on the walls, आपको walls पर नहीं लिखना चाहिए, walls मिन दीवार, ओके, फूर्थ है, you should not hurt anyone, यह निकि आपको किसी को hurt नहीं करना चाहिए, तंग नहीं करना चाहिए, ओके, you should not eat junk food, आपको junk food नहीं खाने चाहिए, जैसे chips, curry, ठीक है, बाहर की जो चीज़ा होती है, यह हमें नहीं खानी चाहिए, avoid करना चाहिए इनको, write five sentences for the things you should not do, ठीक है, हमें अपर should not लगाना है, जो हम नहीं करना चाहिए, ठीक है, जो हमें नहीं करना चाहिए, you should not talk to stranger, आपको अजने वियों से बातें नहीं करनी चाहिए, जिसको हम जानते नहीं है, से में बातें नहीं करनी चाहिए, okay children, you should not write on the walls, आपको walls पर नहीं लिखना चाहिए, you mean होता है आप, you should not hurt anyone, आपको किसी को hurt नहीं करना चाहिए, तंग ये दुखी नहीं करना चाहिए, fourth, you should not pluck the flowers, आपको flowers नहीं तोड़ने चाहिए, you should not eat junk food, आपको junk food नहीं खाने चाहिए, okay खारने junk food, चौमीन, कोल्ड रिंग, पिज़ा, बरगर, ये सब चीज में अवोइट करनी चाहिए, नहीं खानी चाहिए, इससे हमारी health, खराब हो जाती है, okay, अभी यहाँ पर activity है, देखिए, let's see activity, look at the picture and write GH for good habits and BH for bad habits, ठीक है, GH mean good habit, G for good, H for habit, अच्छी आदत हैं, और B for bad, और H means habit, bad habit, बुरी आदत हैं, ठीक है, तो हमें इसमें fill करने की कौन से आदत तमें सीखनी चाहिए, कौन सी नहीं सीखनी चाहिए, देखिए, यह boy है न, यह birds को क्या दे रहा है, grains, अना आज खिला रहे हैं न, birds को, तो यह good habits है, और यह दुनों boy क्या कर रहे हैं, bad habits हैं न, fighting कर रहे हैं, यह bad है, bad habits है, हमें किसी से fighting नहीं करनी चाहिए, okay, यह देखिए, यह जो boy है एक, क्या कर रहे हैं अपर, बुक्स को फाड़ रहे हैं न, तो हमें बुक्स नहीं फानी चाहिए, यह bad habits है, भी एच लिखना है यह आपर, ओके, और यह देखो, गल है, यह प्रे कर दीए, गॉट की, ठीक है, तो प्रे करने अच्छी बात हैं, good habits, यहां पर बहु ही है, यह प्लांट, फ्लार्स में क्या दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं न, वाटरिंग कर रहे हैं प्लांट में न, तो यह good habits है, और जूस पीना भी, good habits है, अच्छी आदत हैं न, और यह देखो, इनने क्या करा, पत्थर लेके, एक चिणिया को मारा हैं फर, तो bad habits है, okay, okay children, you should also learn good habits, okay, आपको भी अच्छी आदत हैं, सीखनी चाहिए, छीखे, आप सीखेंगे न, very good, चलिए मिलते नेक्स क्लास में, Thank you, take care of yourself.